नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं Chief Justice of India versus CBI. कुछ ऐसा ऐसा मामला हमारे सामने आ गया है। क्या मतलब हुआ भाई, जो N.V. रमन्ना जी हैं, यानी जो Chief Justice of India है, उन्होंने CBI की विश्वसनीयता के ऊपर प्रश्न खड़े कर दिए हैं। कुछ ऐसी बातें बोली गई हैं कि इससे जो CBI जो है उसे जो काम कर रही है उसकी कितनी विश्वसनीयता है या उसके ऊपर कितना यकीन किया जाए, ये सवाल यहाँ पर खड़ा हो जाता है CJI के द्वारा जो उन्होंने ऐसी बातें बोली हैं। खैर, इन तमाम बातों को हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, वहां से आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, Chief Justice of India यानी N.V. रमन्ना जी ने जो केंद्रीय जाँच ब्यूरो है यानी Central Bureau of Investigation CBI हो गया, वहां पर उन्होंने कहा है कि गंभीर सार्वजनिक जांच के दायरे में आ गया है। इसके जो कार्य हैं या फिर कहें कि इसके एक्शन इनएक्शन जो हैं वो इसकी विश्वसनीयता के ऊपर प्रश्न चिन्ह लगा दिया है। भाई क्यों लगा दिया इन्होंने, ऐसा क्या काम कर दिया? आपको पता है कि CBI जो है वो एक तरीके से पॉलिटिकल, अ, या एजेंडे के तौर पे यूज किया जाता है। वही किसी भी राज्य के अंदर अगर सेंटर में जो सरकार है, अ, स्टेट के अंदर जो दूसरी सरकार है, तो उसको कहीं ना कहीं दबाने के लिए CBI को एक तरीके से यूज कर लिया जाता है। तो यहाँ पर जो इसके द्वारा काम किया जा रहा है तो उस पर सवाल उठ रहे हैं कि भाई तुम कहीं ना कहीं सेंटर के पक्ष में हो और सेंटर, अ, और स्टेट को दबाने की कोशिश कर रहे हो। तो यहाँ ये बात बोली गई है। देखिए, कानून प्रवर्तन एजेंसियों में सुधार के प्रयास के रूप में मुख्य न्यायाधीश ने एक, देखिए जितने भी हमारे यहाँ पर लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी हैं उनमें अगर सुधार करने हैं तो Chief Justice of India ने कहा है कि आप एक ऐसी एजेंसी ले आइए, उनको एक अम्ब्रेला के अंडर ले आइए। अम्ब्रेला यहाँ पर जो बोला गया इसका मतलब है कि सारी एजेंसियों को एक ही छत के नीचे लेके आ जाइए और उनको आप स्वतंत्र और स्वायत्त जांच करने की एजेंसी का प्रस्ताव उन्होंने रखा है कि उनको आप एक ही एजेंसी बना लीजिए जिसमें वो अपने आप, अ, किसी के दबाव में नहीं, खुद स्वतंत्र होकर, अ, इन्वेस्टिगेशन कर सके, वहां पर, अ, कह सकते हैं कि जो सबूत है उनको इकट्ठा कर सके और वो पेश कर सके। तो यहाँ ये बात बोली गई है Chief Justice of India के द्वारा। क्लियर। अब CBI के बारे में अगर हम बात करें तो CBI की जो स्थापना है 1963 में जो गृह मंत्रालय है यानी होम मिनिस्टर है उनके प्रस्ताव के द्वारा की गई थी। और जो CBI जो है वो किसके अंडर आती है, किसके अंडर आती है, यह है department of personnel and training of the ministry of personnel public grievance and pension, इसके अंडर ये काम करती है। अच्छा, CBI को पावर कहाँ से मिल, मिल रही है काम करने की? इसको पावर मिल रही है यहाँ पर Delhi Special Police Establishment Act 1946, इसके तहत जो है वो, अ, CBI को काम करने की पावर मिलती है, कहीं की जांच करने की पावर मिलती है। ये काम क्या करती है? देखिए, भ्रष्टाचार को, भ्रष्टाचार की रोकथाम पर सं-, संथानम समिति, संथानम समिति द्वारा CBI की स्थापना की सिफारिश की गई थी कि भाई भ्रष्टाचार रोकना है। CBI केंद्र सरकार की प्रमुख जांच एजेंसी है। यहाँ पर यह केंद्रीय सतर्कता आयोग और लोकपाल को भी यहाँ पर सहायता प्रदान करती है। देखिए हमारे देश के अंदर तीन ऐसी एजेंसी समझ लो जो भ्रष्टाचार के खिलाफ या उनके खिलाफ मतलब जांच करती है। एक तो होगी CBI, एक है सीवीसी यानी Central Vigilance Commission, एक है लोकपाल। ठीक है, इनकी हेल्प के लिए भी ये CBI जो है वो काम करती है। तीनों जो है वो कहीं ना कहीं आ, क्या काम करते हैं, भ्रष्टाचार को रोकने का काम करते हैं। Central Vigilance Commission जो है वो जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं उनके खिलाफ कोई भी शिकायत है उनको जांच करना ये काम करती है। अब यहाँ पर है यह भारत की एक नोडल एजेंसी भी है, नोडल पुलिस एजेंसी भी है जो इंटरपोल सदस्यों की ओर से जांच का समन्वय करती है। यानी जो इंटरपोल है, आपको पता है कि इंटरपोल यानी काफ़ी देशों ने मिलकर एक पुलिस स्थापित कर रखी है। यहाँ अगर किसी भी, जैसे हमने अब बात करें चौकसी, चौकसी जो था या फिर नीरव मोदी जो कि रेड नोटिस उसके खिलाफ जारी किया गया है। रेड नोटिस का मतलब है अगर वो यहाँ पर हस्ताक्षर कर रखे हैं अगर इंटरपोल के अंदर उन्होंने उसके अंदर वो शामिल हैं तो उन देशों के अंदर वो कहीं पर भी देश में चला जाता है तो वहाँ पर उसके खिलाफ रेड नोटिस लागू कर रखा है कि वहाँ की पुलिस जो है उस नीरव मोदी को पकड़कर भारत को सौंपेगी। ये बातें जो है वो इंटरपोल के द्वारा लागू की जाती हैं। तो यहाँ कहा गया है कि अगर किसी भी दूसरे देश का भगोड़ा भारत में आ जाता है तो इंटरपोल सहायता लेगी या फिर इंटरपोल कहेगी कि भाई इस भगोड़े को वापस भेजो या फिर इसको पकड़ो यहाँ पर। तो इसके तौर पे कौन काम करती है नोडल एजेंसी के तौर पर, तो वो CBI काम कर रही होती है। क्लियर। अब CBI के सामने चुनौतियां क्या हैं, क्या क्या इश्यूज आ रहे हैं इससे। एक तो इसको कहा जा रहा है कि पॉलिटिकल इंटरफेरेंस बहुत ज़्यादा है इसके अंदर। ये बहुत हकीकत की बात है कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने CBI के कार्यपालकों में कार्यकलापों में अत्यधिक राजनीतिक हस्तक्षेप किए जाने के कारण इसकी आलोचना की थी और कहा था कि अपने स्वामी की आवाज में बोलने वाला पिंजराबंद तोता है CBI. बहुत इसका कह सकते हैं कि काफी बार इस इस स्टेटमेंट का यूज भी करते हुए आपको मिलेंगे भी कि CBI को एक पिंजराबंद तोता कहा जाता है क्योंकि जैसा सेंटर कहेगा बोलने की वैसे ये बोलता भी है। अच्छा, इसका दुरुपयोग जो है वो बार बार किया जाता रहा है। जैसे कि कोई नई सरकार बन के आई, वो अपने काम के लिए गलत काम को छुपाने या फिर गठबंधन के जो सहयोगी हैं उनको दबाव, उनके ऊपर दबाव बनाए रखने के लिए, या जो विरोधी राजनीति है उनको उत्पीड़न के लिए CBI का यूज़ करते करते हैं। अच्छा, ओवरलैपिंग एजेंसी यानी अतिव्यापी एजेंसियां। अब सोचिए एक कोई आ, कोई जुर्म हो गया, उस जुर्म के इन्वेस्टिगेशन के लिए इतनी सारी एजेंसी उसके ऊपर लगा दी जाएंगी कि वो अपने अपने अगर जांच सबके सामने रखें तो अलग अलग उनके जांच निकल के आ रहे हैं, जिससे क्या है कि बयानों में विरोधाभास होता है और बेगुनाह जो जेल के अंदर बंद है वो भैया वो जेल के अंदर ही बंद रह जाते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी हमारे सामने इशू आ रहा है। एक है कर्मियों की भारी कमी। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि CBI के अंदर लोगों की कमी हो सकती है, भाई लोग यहाँ पर जिस तरीके से लोगों को यहाँ पर CBI के अंदर भेजा जाता है वो बड़े ही एक ट्रांसपेरेंसी नहीं है उसके अंदर। यहाँ पर जो पॉलिटिकल लीडर हैं वो अपने चहितों को CBI के अंदर भर्ती कर रहे हैं ताकि वो उनके अकॉर्डिंग काम कर सकें। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि एक बार बोला भी गया था कि CBI के लिए आप अलग से एक पेपर कंडक्ट करवा लीजिए ताकि यहाँ पर सीधे ही भर्ती हो जाए। तो इसके लिए ऐसा कुछ भी नहीं है। इसके लिए आपको पता है SSC ये देना पड़ता है, फिर कहीं ना कहीं CBI के अंदर जाने का मौका मिलता है। क्लियर। फिर सीमित शक्तियां हैं। सीमित शक्तियों का मतलब हुआ कि देखिए जांच के लिए CBI की सदस्यों की जो शक्तियां हैं वो अधिकार क्षेत्र राज्य सरकार की सहमति के अधीन है। मतलब कि अगर CBI जो है वो किसी राज्य के अंदर, जैसे कि कोलकाता के अंदर CBI जाने वाली थी, कोलकाता ने जो चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी उन्होंने कह दिया कि नहीं मेरे राज्य के अंदर एंट्री नहीं है, और वो एंट्री नहीं कर पाए थे। तो यानी CBI को किसी भी राज्य के अंदर अगर इन्वेस्टिगेशन करने जाना है तो वो एंट्री नहीं कर सकते जब तक कि वहाँ की राज्य सरकार उनको अनुमति ना दे। तो सर ऐसे अगर जुर्म, एक सवाल ये भी उठता है कि सर ये तो क्या अभी जा ही नहीं पाएंगे फिर अगर उन्होंने कभी अनुमति नहीं दी। देखिए ये एक बार मना कर सकते हैं, अगर CBI जो है वो सुप्रीम कोर्ट का अगर ऑर्डर लेके आ जाते हैं तो भैया वहां पर सरकार भी नहीं रोक सकती इनको, फिर तो ये जाएंगे। क्लियर। अब यहाँ पर प्रतिबंधित पहुंच है केंद्र सरकार। अब ये सोचिए CBI जो है सेंट्रल गवर्नमेंट, जो सेंट्रल गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉय हैं जो काफ़ी बड़ी स्तर पर हैं, जैसे कि जॉइंट सेक्रेटरी हो गए या फिर इनके लेवल के जो अधिकारी हो गए, अगर उनके यहाँ पर उन जांच कर रहे हो तो उनकी जांच के लिए पहले अनुमति लेनी पड़ेगी केंद्र सरकार से। अब केंद्र सरकार कभी अनुमति इसलिए नहीं देगा क्योंकि वो उन्हीं के अंडर में आ रहे होते हैं, उन्हीं के कहने पे वो काम करते हैं। तो यहाँ पर केंद्र सरकार अनुमति देगी नहीं और CBI इनकी कभी जांच करेगी नहीं। तो इनके सामने सबसे बड़ी बाधा ये आ रही है। क्लियर। अब कानून परिवर्तन को कैसे बेहतर बनाया जा सकता है, कैसे इन्फोर्समेंट लॉ को इम्प्रूव करें हम। अब यहाँ बोली गई स्वतंत्र अम्ब्रेला इंस्टीट्यूशन का निर्माण, जो Chief Justice of India है उन्होंने कहा कि CBI होगी, ईडी यानी Enforcement Directorate हो गया, यह एक धोखाधड़ी जांच कार्यालय है यानी कि सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन ऑफिस है। इन सभी एजेंसियों को एक काम करिए, आप एक छत के नीचे लेके आइए और एक ही एजेंसी बना लीजिए, और यहाँ पर आप क्या करिए कि इस एजेंसी को आप पावर दे दीजिए कि अपने सही ढंग से ये काम कर सके, ये ऑटोनोमियस हो, इसके ऊपर किसी पॉलिटिकल लीडर का दबाव ना हो या फिर किसी पॉलिटिकल पार्टी का दबाव ना हो। क्लियर। अब यहाँ बोला गया है कि ये जो संगठन आप बनाएंगे उसका नेतृत्व जो है मतलब कि उसको निष्पक्ष रखिए, उसको स्वतंत्र रखिए आप। और यहाँ पर इस लीडर का, इस जो कमेटी आपने जो भी कमेटी बनाई है इस संगठन को नेतृत्व करने के लिए कमेटी बनाई है, और उस कमेटी में जो भी आप लीडर चुनते हैं, जैसे CBI के जो निदेशक होते हैं, डायरेक्टर होते हैं, जो इस कमेटी या फिर इस संगठन के जो डायरेक्टर होंगे उनकी उनका चयन जो है वो जैसे CBI के जो डायरेक्टर होते हैं उसी तरीके से करवा लीजिए। तो CBI के डायरेक्टर को कैसे नियुक्त किया जाता है, तो इसके लिए एक कमेटी होती है जिसके अंदर प्राइम मिनिस्टर होते हैं, अपोजिशन लीडर होते हैं, Chief Justice of India होते हैं। तो ये जो है वो क्राइम ब्रांच के यानी वो CBI जो है उनके डायरेक्टर को वो चुनते हैं। अच्छा, CJI ने कहा है कि पूर्ण स्वतंत्रता आपको सुनिश्चित करनी है तो एक अलग से एक और ऑटोनोमियस आपको बनानी पड़ेगी जो स्वतंत्र रूप से इन्वेस्टिगेशन कर सके, प्रोसिक्यूशन कर सके यहाँ पर। क्लियर। नियुक्ति समिति द्वारा संस्थान के प्रदर्शन की वार्षिक लेखा परीक्षा के लिए प्रस्तावित कानून में एक उचित जांच और संतुलन का प्रावधान हो, यानी कि रीजनेबल चेक एंड बैलेंसेस भी यहाँ पर प्रोवाइड करवाई जानी चाहिए। क्लियर यहाँ पर। अब राज्यों और केंद्र के बीच सौहार्दपूर्ण संबंध, देखिए राज्य सूची में के तहत पुलिस तथा सार्वजनिक स्वास्थ्य का जांच बोझ मुख्य रूप से पुलिस पर रहता है और जांच में जांच के क्षेत्र में बढ़ती जैसे चुनौतियां बढ़ रही हैं उनको निपटने के लिए राज्य की एजेंसियों को मजबूत किया जाना चाहिए। अम्ब्रेला जांच की निकाय जैसे यहाँ पर बोला गया है, वहां पर प्रस्तावित केंद्रीय कानून को राज्यों द्वारा उपयुक्त रूप से दोहराया जा सकता है। लैंगिक समानता लाना, जैसे कि यहाँ पर बोला गया है कि आपराधिक न्याय प्रणाली में महिलाओं की पर्याप्त प्रतिनिधित्व की आवश्यकता है क्योंकि वहां पर है नहीं। सामाजिक वैधता समय की मांग है ताकि सामाजिक वैधता या फिर कहें कि सार्वजनिक विश्वास को पुनः प्राप्त किया जा सके और इसे हासिल करने के लिए पहला कदम राजनीतिक कार्यपालिका यानी जो पॉलिटिकल हस्तक्षेप है CBI के अंदर उसको दूर हटाना होगा। आपराधिक न्याय प्रणाली में सुधार, एक काफ़ी टाइम से पुलिस सुधारों में पुलिस सुधारों की मांग की गई थी कि भाई पुलिस जो एक व्यक्ति फॉर एग्जांपल ये पुलिस पुलिस इंस्पेक्टर है, ये किसी व्यक्ति को पकड़ कर लेकर आए हैं, अब पकड़ कर लेने वाला काम अलग होता है, फिर इनके ऊपर एक आगे का प्रोसीजर इनके ऊपर चलाना वो एक अलग प्रक्रिया होती है। एक किसी काम में आपको फील्ड जॉब है, एक में किसी काम में आपको मेंटली वर्क ज़्यादा होता है, तो ये काम एक ही पुलिस ऑफिसर से ना कराइए। फील्ड वर्क आप किसी पुलिस ऑफिसर से कराइए, किसी व्यक्ति अलग से करवाइए, और मेंटल वर्क जो है वो किसी आप दूसरे व्यक्ति से कराइए। अगर आप ये दोनों काम एक व्यक्ति से करवा रहे हैं, एक पुलिस ऑफिसर से करवा रहे हैं, तो वो मेंटली बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो कहा गया है कि पुलिस सुधारों की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो उनको लागू कर लीजिए यहाँ पर, और बहुत सारे जो मामले निपटाने हैं उनको निपटाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत भी है। क्लियर। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको CBI वर्सेस CJI का आपको मुद्दा समझ में आया होगा। फिर से बता देता हूँ कि पीडीएफ जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिल जाएगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ शेयर कर सकते हैं वीडियो को एज वेल एज चैनल को। Thank you for watching this video.